आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ नेट क्या होता है देखो, suppose कोई हमारे पास figure था जैसे माल लो हमारे पास यह एक rough figure बना लो यह कौन था, ठीक है, ऐसा हमारा कौन था तो यह तो 3D figure है, अगर मैं इसको खोल दूँगा इस figure को मैं खोल दूँगा, मनलब basically 2D में तो क्या होगा, एक यह triangle आएगा मेरे पास और एक यह circle आ जाएगा, यह circle जोगा यह base की वज़े से आया और यह triangle यह पूरा 3D में रहोगा, उसे मैंने खोल के 2D में गनुट कर दिया, तो यह होता है basically किसी भी figure का net, तो बात करता है hexagonal prism की, hexagonal prism में क्या होता है, देखो, यहाँ पर हम अपना hexagonal prism show कर लेते हैं, तो यह होता है यह six है, और यह जो, यह कहा है, जो six sides का एक figure है, यह दोनों figure यह two है, तो total कितने होगा है, eight है ना, अब देखो, यह जो ऊपर और bottom का जो area, बलब यह जो face है, इसके लिए हमें दो यह चीह होगा है, एक ही होगा, और यह दो होगा है, है ना, ऐसे दो ही तो चीह होगा है, simple स तो इसने तो 3 hexagon दिखा दिए, हमें तो figure में दो ही चीह है, यह भी नहीं होगा, क्योंकि इसमें single hexagon है, अब यह हो सकता है, यह तो यह हो सकता है, ठीक है, अब कैसे check करें, देखो, इसमें देखो, यह दो नों तो 2 है, ठीक है, hexagon 2-2 है, अब देखो, इसमें 1, 2, 3, 4, 5, इ में देखो, यह और यह top and bottom बना देंगे, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यह 6 faces हो गए, तो यह side के surfaces बना देंगे, तो correct answer option number 1 होगा, thank you.